बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान के सामने आज सारी दुनिया अपना सर झुकाती है। आज बड़े से बड़े सुपरस्टार भी किंग खान का मुकाबला नहीं कर सकते। शाहरुख ने अपने जीवन में कई कठिन परिस्थितियों का सामना किया, जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। काफी कम उम्र में शाहरुख खान के सर से माता पिता का साया उठ गया, जिसके बाद शाहरुख और उनकी बहन को काफी दिक्कतों से गुजरना पड़ा था। शाहरुख ने अपने जीवन की शुरुआत टीवी शो से की। उनका पहला शो फौजी था, जिसके बाद उन्हें टीवी की दुनिया में पहचान मिली। इंडस्ट्री में एंट्री लेने के बाद शाहरुख वो कलाकार बने जिसे दूसरों की रिजेक्ट की हुई फिल्में मिला करती थी। फिर एक समय वो भी आया जब वो बॉलीवुड के किंग खान बनकर टॉप पर पहुंच गए और कल तक शाहरुख खान जिनकी रिजेक्ट की हुई फिल्में किया करते थे, आज वही शाहरुख खान से पीछे रह गए। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री ने नब्बे के दशक में कई सारी आइकॉनिक फिल्में दर्शकों के सामने पेश की, जिनमें से डर भी एक फिल्म थी। इस फिल्म से जुड़े कई सारे किस्से हैं जो आज भी सिनेमा प्रेमियों के जहन में ताजा हैं। फिल्म के सेट पर सनी देओल और शाहरुख खान के बीच हुई अनबन का किस्सा तो काफी आम है, क्योंकि इसे कई बार मीडिया ने नमक मिर्ची लगाकर बताया है। हालांकि ये बहुत कम लोग जानते हैं कि फिल्म डर को यश चोपड़ा ने नब्बे के दशक के सुपरस्टार राहुल रॉय को ध्यान में रखकर लिखा था। जी हाँ, हम मजाक नहीं कर रहे हैं। कलाकार राहुल रॉय ने खुद इस बात का खुलासा किया है। राहुल रॉय हाल ही में द कपिल शर्मा शो पर आए थे, जहां उन्होंने इस बात का खुलासा किया कि वो डर के लिए यश चोपड़ा साहब की पहली पसंद हुआ करते थे, लेकिन बहुत ज्यादा काम होने के कारण वो इसे साइन नहीं कर पाए। राहुल रॉय के अनुसार आशिकी के बाद मुझे अचानक से उनचास फिल्में एक साथ ऑफर हो गई थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि किसे साइन करना है और किसे नहीं। इसी दौरान यश चोपड़ा साहब मेरे पास एक फिल्म लेकर आए थे और उन्होंने मुझे उसकी कहानी भी सुनाई थी और दूसरी फिल्मों में मैं इतना व्यस्त था कि मैं उस फिल्म को साइन नहीं कर पाया, क्योंकि प्रोड्यूसर्स मेरी डेट के लिए आपस में लड़ रहे थे और यश चोपड़ा साहब की वो फिल्म डर थी। राहुल रॉय ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा, डर में जो किरदार मुझे मिल रहा था वो बाद में शाहरुख खान ने निभाया और उनका करियर बन गया। इस फिल्म ने शाहरुख खान की किस्मत बदल कर रख दी और मुझे आज तक इस फिल्म को साइन ना करने का मलाल है। और दोस्तों आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म डर में शाहरुख और सनी देओल मुख्य भूमिका में थे। एक्शन और डायलॉग्स की वजह से सनी देओल जाने जाते थे। उन्होंने अपने करियर में कई सारी सुपरहिट फिल्में दी हैं। वहीं लोग उनके गुस्से से भी पूरी तरह से वाकिफ हैं। फिल्म डर के दौरान भी एक ऐसा ही वाकया हुआ जब किसी बात पर सनी पाजी ने अपनी जेब में दोनों हाथ डालकर ऐसी मुट्ठी बनाई और इतना जोरों से जोर लगाया कि उनकी पैंट की जेबें ही फट गई, वो भी जीन्स के पैंट की। जी हाँ, फिल्म की शूटिंग जैसे जैसे पूरी होने लगी तब सनी पाजी को लगा कि फिल्म के विलन को हीरो की तरह पेश किया जा रहा है। इसके साथ ही फिल्म में स्टॉकिंग जैसी चीजों को बढ़ावा दिया जा रहा था। फिल्म में शाहरुख खान को विलन की जगह हीरो बनाया जा रहा था और इस बात की जानकारी पहले सनी देओल को नहीं दी गई थी। इस बात से सनी को ऐसा लगा कि यश चोपड़ा ने उन्हें धोखा दिया है, जिसके बाद से उन्होंने यश चोपड़ा के साथ काम ना करने का फैसला किया। फिल्म में सनी कमांडो की भूमिका में थे और शाहरुख खान को उन्हें एक सीन में चाकू मारना था। अब सनी को इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा था कि वो इतने फिट हैं तो शाहरुख खान उन्हें चाकू कैसे मार सकते हैं और ऊपर से वो कमांडो हैं। वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए थे, लेकिन यश चोपड़ा के बड़े होने की वजह से वो उन्हें कुछ कह नहीं सकते थे। इसीलिए उन्होंने अपने जीन्स की जेब में हाथ डाले और इतना गुस्सा आया उन्हें कि उनकी जीन्स की जेब ही उनके हाथों से फट गई। फिल्म की शूटिंग खत्म होने के बाद सनी ने फिर कभी शाहरुख से कनेक्ट रहने की कोशिश नहीं की। दरअसल सनी देओल ना तो किसी पार्टी में जाना पसंद करते हैं, ना ही वो बहुत सामाजिक हैं। ऐसे में शाहरुख से कभी उनकी बात नहीं हो पाई। साथ ही साथ बात करें अगर हिंदी सिनेमा की यादगार फिल्म दीवाना की, जो कि साल उन्नीस सौ बयानवे में रिलीज हुई थी और इसके चाहने वाले आज भी इस मूवी को देखने के लिए उत्साहित रहते हैं। अब यूं तो फिल्म की कहानी दिव्या भारती के इर्द गिर्द घूमती है, लेकिन ऋषि कपूर का भी रोल महत्वपूर्ण था। दिव्या और ऋषि इस फिल्म को करने से पहले ही बॉलीवुड के चमकते हुए सितारे थे, लेकिन उन दोनों के अलावा जिस एक्टर ने अपनी छाप छोड़ी थी ये उनकी पहली फिल्म थी। दिव्या और ऋषि के अलावा इस फिल्म से एक ऐसे सितारे ने हिंदी सिनेमा में एंट्री मारी थी जो आज बॉलीवुड का बादशाह कहा जाता है। जी हाँ, सही समझा आपने, हम बॉलीवुड के किंग खान यानी कि शाहरुख खान की बात कर रहे हैं। दिव्या और ऋषि के इर्द गिर्द घूमने वाली फिल्म दीवाना में शाहरुख खान की मौजूदगी ने सारी लाइमलाइट चुरा ली थी। शाहरुख खान की ये फिल्म पहली फिल्म थी और इससे पहले वो कई टीवी सीरियल्स में काम कर चुके थे। जब निर्देशक राज कंवर अपनी पहली फिल्म दीवाना बना रहे थे तब उन्होंने दिव्या और ऋषि की जोड़ी को ध्यान में रखकर ही इस फिल्म का निर्देशन करने का सोचा था। हालांकि दिव्या और ऋषि के साथ तीसरे हीरो के रूप में राज की पहली पसंद शाहरुख खान नहीं थे। जी हाँ, शाहरुख की जगह निर्देशक ने जानी दुश्मन फेम अरमान कोहली को फाइनल किया था, लेकिन उन्होंने ऐन मौके पर इस रोल को करने से मना कर दिया था। तब ये फिल्म शाहरुख खान की झोली में आ गिरी थी। महज सपोर्टिंग रोल में शाहरुख खान ने पूरी फिल्म की शोभा बढ़ा दी और इसके बाद अरमान कोहली की कुछ फिल्में तो जरूर आईं, लेकिन वो भी कई और एक्टर्स की भीड़ में कहीं खो गए और धीरे-धीरे वो भी गुमनामी की जिंदगी में चले गए। इतना ही नहीं, एक टाइम पर बॉलीवुड के बिग बी कहे जाने वाले अमिताभ बच्चन भी खुद को शाहरुख खान से कम समझने लगे थे और यश चोपड़ा से नाराज हो गए थे। जी हाँ, दरअसल बात यह है कि बात साल 2000 की है, जब multi starrer film Mohabbatein release हुई थी और उस समय शाहरुख खान का सितारा बुलंदी पर था और अमिताभ बच्चन के लिए चीजें बदलनी शुरू हो गई थीं। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री पर उनका एक छत्र राज धीरे-धीरे खत्म होने लगा था और नए अभिनेताओं का दौर शुरू हो गया था। फिल्म की शूटिंग के दौरान वो निर्देशक यश चोपड़ा से नाराज रहने लगे थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि चोपड़ा उनसे अधिक शाहरुख खान को तवज्जो दे रहे हैं। इस बात का खुलासा अमिताभ बच्चन के दोस्त अमर सिंह ने एक न्यूज एजेंसी के साथ बातचीत में किया। उन्होंने कहा कि अमिताभ बच्चन उनसे इन सभी बातों पर चर्चा करते थे। अमिताभ बच्चन ने यश चोपड़ा की कभी-कभी और दीवार जैसी बेहतरीन फिल्मों में काम किया था, लेकिन मोहब्बतें में उन्हें वो तवज्जो नहीं मिली जो इन फिल्मों के दौरान मिली थी। अमर सिंह ने बताया था कि मुझे याद है कि मोहब्बतें की शूटिंग के बाद वो आते थे और बड़े दुखी रहते थे कि शाहरुख खान को ज्यादा तवज्जो मिल रही है, और उन्होंने मुझे बताया था कि यश चोपड़ा के साथ उन्होंने दीवार और कभी-कभी बनाई, लेकिन लगता है कि अब हम दोयम दर्जे के नागरिक हैं। अमिताभ ने प्रभु चावला को दिए एक पुराने इंटरव्यू में शाहरुख खान की खूब तारीफ भी की थी और कहा था कि वो बॉलीवुड के बादशाह हैं। उन्होंने कहा था कि शाहरुख खान की फिल्में सबसे ज्यादा चलती हैं और वो सबसे ज्यादा लोकप्रिय हैं। अमिताभ का कहना था कि शाहरुख खान जिस फिल्म इंडस्ट्री के बादशाह हैं वो उसके सदस्य भर हैं। हालांकि शाहरुख खान जिस भी फिल्म में नजर आते हैं उनकी वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी धमाल मचा देती है, लेकिन कुछ फिल्में ऐसी भी हैं जिसे शाहरुख खान ने रिजेक्ट कर दिया था और उनसे कई एक्टर की किस्मत चमक उठी। जी हाँ दोस्तों, ऋतिक रोशन भी उन्हीं अभिनेताओं में से एक है। वर्ष 2000 में रिलीज हुई फिल्म कहो ना प्यार है से बॉलीवुड अभिनेता ऋतिक रोशन और अमीषा पटेल ने अपना एक्टिंग करियर का डेब्यू किया था। ये दोनों ही अपनी डेब्यू फिल्म से ही रातों रात देश भर में स्टार बन चुके थे। इस फिल्म के बाद दोनों को ही काफी काम मिलने लगा था और दोनों को ही काफी फिल्में ऑफर हुई। लेकिन क्या आपको पता है कि इस फिल्म के लिए ऋतिक रोशन और अमीषा पटेल दोनों ही पहली पसंद नहीं थे। ब्लॉकबस्टर फिल्म कहो ना प्यार है में ऋतिक रोशन ने जहां अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपने डांसिंग स्किल से भी सभी को प्रभावित किया था, वहीं अमीषा पटेल ने अपनी एक्टिंग और अपनी मासूमियत से लोगों के दिलों में एक अलग जगह बनाई थी। इस फिल्म से न सिर्फ दोनों की ही किस्मत चमक उठी, बल्कि दोनों स्टार के करियर की इस डेब्यू फिल्म को आज भी लोग देखना पसंद करते हैं। इस फिल्म के लिए अमीषा पटेल को नहीं बल्कि करीना कपूर को चुना गया था। वहीं होम प्रोडक्शन वाली फिल्म के लिए ऋतिक रोशन भी पहली पसंद नहीं थे, बल्कि इस फिल्म के लिए सबसे पहले शाहरुख खान से बात की गई थी। बल्कि इस फिल्म की कहानी लिखते हुए भी शाहरुख खान को ही ध्यान में रखा गया था। लेकिन किसी वजह से शाहरुख खान इस फिल्म में काम नहीं कर पाए और ये फिर ऋतिक रोशन की झोली में चली गई। और इस तरह से देखा जाए तो ऋतिक रोशन को हीरो और सुपरहिट हीरो बनाने के पीछे शाहरुख खान का ही हाथ है। इतनी सारी हिट फिल्में देने के बाद एक वक्त ऐसा भी आया जब शाहरुख खान का फिल्मी ग्राफ नीचे जाने लगा। दरअसल साल 2013 को ब्लॉकबस्टर फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस और साल 2014 में superhit film happy new year देने के बाद शाहरुख खान का फिल्मी करियर लड़खड़ाने लगा। साल 2015 में आई उनकी फिल्म दिलवाले एवरेज हिट रही, मतलब सो सो। और फिर साल 2016 में आई उनकी फिल्म फैन बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से पिट गई। लगातार असफलताओं के बाद शाहरुख खान ने एक बड़ा फैसला किया और उन्होंने चार साल का एक्टिंग ब्रेक लिया और फिर चार साल के ब्रेक के बाद साल 2023 में उन्होंने साबित कर दिया कि उनका स्टारडम कभी खत्म नहीं हो सकता। फिल्म पठान और जवान के जरिए शाहरुख खान ने चार साल के बाद बड़े पर्दे पर धमाकेदार वापसी से सभी को चौंका दिया। और जो एक समय पर बॉलीवुड का बादशाह जीरो फिल्म करके जीरो समझा जाने लगा था, आज वो बॉलीवुड का पठान और फिर से जवान हो गया है। तो दोस्तों, शाहरुख खान की कौन सी फिल्म आपको सबसे ज्यादा पसंद है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। और साथ ही साथ इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे।